सभी विश्व की समस्याओं का अगर हम समाधान ढूंढना चाहते हैं तो शांतिपूर्ण सह अस्तित्व में है। इस चराचर जगत के अंदर प्रकृति ने हम सभी प्राणियों को निर्मित किया है। उन्होंने जो है वो पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, इन पांच भूतों से सभी प्राणियों का निर्माण प्रकृति मां ने, कॉस्मोस ने, पर्यावरण ने, चराचर जगत ने किया है। और इन पंच भूतों से हम सभी जीवित प्राणियों का जीवन का पालन पोषण होता है और जीवन पर्यंत हम ये पांच बेसिक एलिमेंट्स के जरिए सारे कार्यकलाप करते हैं, विटालिटी बनाते हैं, हमारी प्राण शक्ति बनाते हैं, हम ऊर्जा बनाते हैं। और फिर वास्तव में जब राम नाम सत्य होता है तो इन पांच तत्वों के अंदर विलीन हो जाता है हमारा जीवन। पृथ्वी पृथ्वी में, अग्नि अग्नि में, वायु वायु में, जल जल में और आकाश आकाश में जाकर के चलता रहता है, साइकिल चलती रहती है। तो प्रश्न यह है कि हम 7 अरब की जनसंख्या है, वो इस चराचर जगत के अंदर किस तरीके से सभी सुखी रह सकते हैं, सबका सर्वोदय हो सकता है, सबका उदय हो सकता है, सबको विकास की अवस्था मिल सकती है, सबको सुख मिल सकता है, शांति मिल सकती है। तो उसके लिए सबसे बड़ा फॉर्मूला है वो शांतिपूर्ण सह अस्तित्व है। शांतिपूर्ण का मतलब पीसफुली, अस्तित्व का मतलब सह अस्तित्व का मतलब साथ में निवास करना। मैं आपको एक मेडिकल साइंस की भाषा के अंदर बात करके बताना चाहता हूं कि हर व्यक्ति के अंदर सेल होती है। Where there is a cell there is a life, without cell there is no life. कोई भी व्यक्ति में, कोई भी जीवित प्राणी में सेल नहीं होगी तो उसके अंदर जीवन नहीं होगा, ये जेनेटिक इंजीनियरिंग कहती है। और हर एक के अंदर जो है अपनी अपनी सेल्स होती है। हमारा ये जो मनुष्य का शरीर है उसमें 60 खरब सेल्स, 60 खरब कोशिकाएं होती है। और ये 60 खरब कोशिकाएं सभी मिलकर के होमोस्टेटिक फॉर्मूले से, होमोस्टेटिक कॉन्सेप्ट के द्वारा जो है हमारे शरीर को हेल्दी रखती है, मेंटेन रखती है, स्वस्थ रखती है और कार्यकलाप के लायक करती है। तो 60 खरब कोशिकाएं शांतिपूर्ण से अस्तित्व से अपना अपना काम करती है। तो भाई और बहनों, दर्शकगण, श्रोतागण, मैं 7 अरब की जनसंख्या जो विश्व की, उनसे कहना चाहता हूं कि 60 खरब की कोशिकाएं आपके शरीर में एक साथ शांतिपूर्ण से अस्तित्व रह सकती है। तो क्या आप जो है 7 अरब की जनसंख्या इस चराचर जगत के अंदर शांतिपूर्ण से अस्तित्व से नहीं रह सकते? रह सकते हैं। हम ये बताएंगे कि कौन से ऐसे कारण हैं जिससे शांतिपूर्ण से अस्तित्व मेंटेन नहीं होता है और कौन कौन से ऐसे निवारण हैं जिसको कि अगर अडॉप्ट कर दिया जाए तो शांतिपूर्ण से अस्तित्व वैश्वीकरण के जरिए हो सकता है।
सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं कि इस चराचर जगत के अंदर, इस कॉस्मोस के अंदर केवल 7 अरब की जनसंख्या नहीं है, इसके अंदर 84 लाख जीवा योनिया मतलब उत्पत्ति स्थान है, ओरिजिन ऑफ टेकिंग बर्थ है। लेकिन अगर मान लो प्राणियों की संख्या, जीवित प्राणियों की संख्या गिने तो असंख्य अनंत है। यानी ये हमारा जगत असंख्य अनंत जीवों से भरा पड़ा है और हर जीव जीना चाहता है, सुख चाहता है, कोई मरना नहीं चाहता है। तो किसी व्यक्ति को ये क्या अधिकार है कि उसका हनन करे, प्राण हनन करे, उसको मारे, उसको प्रताड़ना दे और दुख दे। उसको दुख न मिले, उसको सुख मिले और सभी शांति से एक साथ जी सकें, उसके लिए आज का विषय शांतिपूर्ण सह अस्तित्व रखा गया है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऐसे कौन से फैक्टर्स है, ऐसे कौन से जो घटक है जो कि शांतिपूर्ण सह अस्तित्व को जो डिस्टर्ब करते हैं, उसमें सबसे बड़ा है अहंकार। भाई और बहनों, दर्शकगण, श्रोतागण, अहम का मतलब मैं, कार का मतलब तन्मयाकार होना, अपने आप में तन्मयाकार होना। यह काम मैंने किया, मैं बड़ा अफसर हूं, मैं बड़ा अधिकारी हूं, मैं बड़ा माता हूं, मैं पिता हूं, मैं लेखक हूं और मैंने धन कमाया है, मैंने घर कमाया है, मेरी इतनी शौहरत थी, ये सब मैंने किया है। ये जो रॉन्ग बिलीफ है हमारी, ये अहंकार है, सबसे बड़ा दुख का कारण है, अज्ञान का कारण है और यही शांतिपूर्ण से अस्तित्व होने नहीं देता है। तो सबसे पहले अगर शांतिपूर्ण जीवन जीना है, अपने परिवार में जीना है, समाज में जीना है, विश्व के स्तर पर जीना है, देश के स्तर पर जीना है, राज्य के स्तर पर जीना है, तो सबसे पहले हर प्राणी को अहंकार तजना चाहिए, क्योंकि अहंकार एक रॉन्ग बिलीफ है, अहंकार एक पाप है, अहंकार एक दोष है, अहंकार जो है वो ऐसी बुराई है जो व्यक्ति का विनाश करती है। तो सबसे पहले हमें से बुराई को छोड़ना चाहिए, तब हम शांतिपूर्ण से अस्तित्व से रह सकते हैं। और दूसरा जो घटक है जो कि शांतिपूर्ण से अस्तित्व नहीं होने देता है, वह है नॉन टॉलरेंस, सहन शक्ति। सहन शक्ति एक बहुत बड़ा मानवीय गुण है और जिस व्यक्ति के अंदर सहन शक्ति आ जाती है वो ईश्वर का रूप हो जाता है। जितने हमारे बड़े बड़े महापुरुष हुए हैं या बड़े बड़े भगवान हुए हैं, 33 करोड़ देवी देवता हैं, वो सब सहनशील होते हैं, वो हर चीज को बर्दाश्त करते हैं, पेशेंस रखते हैं, धैर्य रखते हैं, वो अधीर नहीं होते हैं। इसी कारण से वो महान होते हैं। महान बनने के लिए सहनशीलता जरूरी है। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताना चाहता हूं, मान लीजिए हम घर के अंदर 10 मेंबर हैं और मेंबर के अंदर किसी को प्रतिकूल परिस्थिति पैदा हो गई, किसी को ठंडा भोजन मिल गया या कपड़ा पुराना मिल गया या सोने के लिए व्यवस्थित जगह नहीं मिली या उसको जो ट्रांसपोर्टेशन का साधन मन मुताबिक कोई काम नहीं हुआ, तो हम उफन जाते हैं, हम क्रोध में आ जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं और हमारे परिवार के अन्य सदस्यों के साथ के अंदर हम बुरा व्यवहार करने लग जाते हैं। उससे हमारी शांति डिस्टर्ब हो जाती है। एक व्यक्ति पूरे परिवार की शांति डिस्टर्ब कर सकता है, एक आतंकवादी पूरे देश को हिला सकता है, 5-7 आतंकवादी देश को हिला रहे हैं। ये हमने टीवी पर कई बार बात देखा, कभी भारत में हो रहा है, कभी फ्रांस में हो रहा है, कभी इंडोनेशिया में हो रहा है, किसी देश के अंदर हो रहा है। तो वो आतंकवादी है, वो क्या है कि वो हमारे देश को हिला देते हैं, मानव जाति को हिला देते हैं, दहशत फैला देते हैं। तो इसीलिए मैं बात सहनशीलता की करने जा रहा था कि जहां असहनशीलता होती, कोई किसी को टॉलरेट नहीं करता है, तो उस स्थिति के अंदर हमारी शांतिपूर्ण सह अस्तित्व भंग हो जाता है। और व्यक्ति अगर ये सोचता है कि भाई इस घर के अंदर हम 10 सदस्य हैं तो मैं 1/10 जो है सुविधा का लेने वाला हूं, समाज में मैं अकेला नहीं हूं, समाज में हजारों लोग जीने वाले हैं और हमारी ये जो बेसिक रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, चिकित्सा सुविधाएं अकेले मेरे लिए नहीं है। घर के अंदर कोई भी भोजन बनता है, घर के अंदर कोई भी चीज होती है, हम सब मेंबर्स के लिए हैं। भारत के अंदर कोई भी देश है, हमारी सुविधाएं तो केवल हमारे मेरे अकेले के लिए नहीं है, मेरे अकेले परिवार के लिए नहीं है। ये हमारे यहाँ से 125 करोड़ लोगों की आवश्यकता की पूर्ति करने के लिए। इसलिए शांतिपूर्ण सह अस्तित्व जहां नहीं होता है वहां पर जो है उस जहां पर जो है वो ये सहनशीलता नहीं है, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व डिस्टर्ब होता है। और जहां सहनशीलता होती है वहां पर शांतिपूर्ण सह अस्तित्व मेंटेन होता है। मैं कारण और निवारण दोनों लेकर के साथ में चल रहा हूं। दूसरा है त्याग की भावना। व्यक्ति के अंदर एक बहुत बड़ा मूल्य होता है, मानवीय मूल्य होता है, उसको सेक्रीफाइस करना चाहिए। उसको जो है बड़े को छोटे के लिए सेक्रीफाइस करना चाहिए, छोटों को बड़े के लिए सेक्रीफाइस करना चाहिए, हमें औरों के लिए सेक्रीफाइस करना चाहिए। वही तो परोपकार है। उदाहरण के तौर पर मेरे पास में करोड़ों की, करोड़ों की संपत्ति है, तो वो संपत्ति मेरी अकेले की नहीं है, उसको लोगों के उपयोग में लाना चाहिए, परोपकार में लाना चाहिए। उसके लिए जो हमें चैरिटी करनी चाहिए और लोगों को सुविधा उपलब्ध करानी चाहिए जिनके पास में अभाव है। इस समाज में सभी तरह के लोग होते हैं, कुछ अभाव वाले होते हैं और कुछ लोग जो है जिनके पास बहुत बड़ी संपत्ति, बहुत बड़े साधन होते हैं। तो संतुलन बनाने के लिए जिनके पास बहुत कुछ है वो अभाव वाले लोगों के पास के अंदर, जैसे कि मूक है, बधिर है, लोग गूंगे हैं, और दूसरा जो है वो बधिर है और अनाथ हैं, विधवाएं हैं, और जो कई तरह के लोग बेचारे जिनको कि पूरा भोजन नहीं मिलता है, रैन बसेरे में रहते हैं, उनको सहयोग करना चाहिए। उनको ढंग से स्थापित करने के लिए व्यवस्था की जानी चाहिए, शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए, चिकित्सा की व्यवस्था की जानी चाहिए, उनके रहने की व्यवस्था की जानी चाहिए।